Hello friends, welcome back to my channel.
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ साबुत मूंग दाल और बची हुई सब्ज़ी से बनाए हुए कटलेट। यह क्रिस्पी और खाने में tasty बनते हैं। इसके लिए आप कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं और मेरे पास मूंग दाल भी बची हुई थी। यह ली है मैंने बॉईल की हुई एक कप मूंग दाल। यह साबुत मूंग है, इसमें मैंने टमाटर भी डाले हुए हैं। और ये ली है एक कप बची हुई आलू की सब्ज़ी। ये बारीक कटी हुई चार हरी मिर्च। ये दो बड़े टमाटर बारीक कटे हुए। और ये लिए हैं मैंने बारीक कटे हुए प्याज। और ये आधा कप हरा धनिया। और ये है एक टेबलस्पून नमक, हाफ टेबलस्पून जीरा, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च। और ये लिया है एक पिंच हींग। और ये है एक टेबलस्पून क्रश किया हुआ साबुत धनिया। ये लिया है मैंने एक नींबू का रस। और यही इसका ख़ास इंग्रेडिएंट दो कप सूजी। आप बारीक या मोटी कोई भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इन्हें इतना मिक्स कर लीजिए कि यह बिल्कुल एक जैसा हो जाए। और यह है मैंने पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। और यह हमारा मिक्सचर तैयार है। अब हम इन्हें पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे और आइए बनाना शुरू करते हैं। आप कटलेट अपने हिसाब से बना सकते हैं। आप इसका साइज़ छोटा या बड़ा कर सकते हैं। आप इसे चपटा, लंबा या राउंड शेप कोई भी शेप दे सकते हैं। और ये ली है मैंने आधा कप सूजी। अब हम इसमें कटलेट को अच्छे से लपेट कर रख देंगे और यह मिक्सचर से इतने ही कटलेट बने हैं। और हमारा तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें कटलेट को फ्राई करेंगे। आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इन्हें शैलो फ्राई किया है। और आप पैन में इतने ही कटलेट डालें ताकि आप उन्हें अच्छे से पलट कर रोस्ट कर सकें। इन्हें सेकने में एक बार में कम से कम पाँच से छः मिनट का टाइम लगता है। हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। हम इन्हें पलट पलट कर सेक लेंगे और हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। और यह हमारे कटलेट अच्छे से शैलो फ्राई हो गई हैं। यह खाने में tasty और क्रिस्प बने हैं।
सॉस, चटनी या दही के साथ भी हम इन्हें खा सकते हैं। बची हुई सब्जियों का यह कितना अच्छा यूज़ है, ये आप बनाने के बाद ही बताइए। आप मुझे कमेंट कीजिए और देखिए, देखने में ये कितने tasty लग रहे हैं।